Hello friends, welcome to Root powered by Crazy GK trick. तो फ्रेंड्स देखिए, आज का ये वीडियो एक बार फिर से आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम भारत के सभी महत्वपूर्ण त्यौहार और पर्व को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आइए सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन देखिए, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? देखिए ओणम की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है फ्रेंड्स, क्योंकि एग्जाम में काफ़ी बार पूछा भी गया है। अब ओणम केरल का सबसे लोकप्रिय त्यौहार है, केरल का एक राजकीय त्यौहार भी माना जाता है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आंसर बी, केरल यहाँ पर सही आंसर है। ओणम केरल राज्य का एक राजकीय त्यौहार है। अब क्वेश्चन आता है कि इसे मनाया कब जाता है? तो देखिए ये केरल में हर साल फसल उत्सव के रूप में अगस्त सितंबर माह में मनाया जाता है और यह त्यौहार नॉर्मली 10 दिन तक चलने वाला त्यौहार है। किसकी बात की गई है? ओणम की। अब देखिए ये पौराणिक मान्यताओं से भी जुड़ा हुआ है फ्रेंड्स। राजा बलि, जिनके लिए विष्णु को वामन अवतार लेना पड़ा था, जब ये देवताओं से तीनों लोकों को जीतकर वापस अपनी राजधानी लौटे थे तो इनके लौटने की खुशी में भी ओणम त्योहार केरल में मनाया जाता है, क्योंकि राजा बलि की राजधानी उस वक्त केरल थी। तो पौराणिक मान्यताओं से भी ये त्योहार जुड़ जाता है। अब देखिए यहाँ पर कौन सी कल्चरल एक्टिविटी की जाती है, अगर इनकी बात करें तो इस त्योहार के दौरान सर्प नौका दौड़ होती है, कथकली नाच होता है और नॉर्मली जो सांस्कृतिक गाने हैं या गीत हैं वो भी गाए जाते हैं। कब? ओणम के त्योहार पर। तो किस राज्य का त्योहार हो जाता है फ्रेंड्स ये? केरल का। आंसर भी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो पोंगल देखिए फ्रेंड्स, तमिलनाडु का एक बहुत ही महत्वपूर्ण त्योहार है। यह त्योहार हर साल जनवरी माह में मकर संक्रांति पर मनाया जाता है और मकर संक्रांति पर शुरू होकर टोटल 4 दिन तक चलता है। देखिए इस त्योहार का नाम पोंगल इसलिए पड़ा है क्योंकि इस दिन सूर्य देव को जो प्रसाद अर्पित करते हैं या जो प्रसाद चढ़ाया जाता है उसे पगल के नाम से तमिलनाडु में पुकारा जाता है, तो इसीलिए इस त्योहार का नाम आगे चलकर पोंगल पड़ा है। नॉर्मली ये जो त्योहार है, किसान शीत ऋतु की फसल काटने के बाद गुड़ और चावल का प्रसाद बनाकर एक दूसरे में बांटते हैं और सूर्य देवता को भी अर्पित करते हैं। तो इस प्रकार पोंगल तमिलनाडु राज्य का एक महत्वपूर्ण कल्चरल फेस्टिवल है। आंसर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पोंगल किस राज्य का त्योहार है? तमिलनाडु का।
देखिए, तमिलनाडु के इस त्योहार पर काफ़ी कल्चरल एक्टिविटीज़ भी हमें देखने को मिलती है। इसका जो पहला दिन होता है, त्योहार का जो पहला दिन होता है, उस दिन ये कूड़ा करकट इकट्ठा करते हैं और उसे जलाते हैं। इसके बाद सेकेंड डे लक्ष्मी पूजा का रहता है। तीसरे दिन पशुओं की पूजा की जाती है, क्योंकि हिंदू धर्म में पशुओं को पूजने की भी काफ़ी अच्छी मान्यता है। हमने देखा है गाय की पूजा की जाती है, दूसरे पशुओं की भी काफ़ी पूजा की जाती है। तो इस तरह तीसरे दिन इस त्योहार में पशुओं को नॉर्मली पूजा जाता है। तो पोंगल तमिलनाडु राज्य का एक कल्चरल फेस्टिवल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया है, भोगाली बिहू किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? अब देखिए, ये त्योहार जब भी पूछा जाता है फ्रेंड्स, नॉर्मली हमें एग्जाम में बिहू ही मेंशन किया जाता है कि बिहू किस राज्य का त्योहार है। तो याद रखिएगा, ये असम राज्य का सबसे महत्वपूर्ण त्योहार है, जो कि वहां के किसानों के द्वारा स्पेशली मनाया जाता है। साल में तीन बार यह त्योहार असम के किसानों के द्वारा मनाया जाता है। असम में इस त्योहार की काफी सारी अलग-अलग प्रकृति देखने को मिलती है। जैसे देखिए, बंगाली बिहू और बोहाग बिहू फसल बुआई की शुरुआत का प्रतीक है और नए वर्ष में या नए वर्ष के शुभारंभ में इसे मनाया जाता है। इसके बाद भोगाली बिहू और माघ बिहू, जो कि हमारा क्वेश्चन में भी है, ये फसल की कटाई के समय मनाया जाता है। तो अलग-अलग समय पर फसल की बुआई के समय, फसल की कटाई के समय नॉर्मली जो त्योहार है वो बिहू ही है, बस प्रकृति चेंज हो जाती है, इसलिए इनके नाम भी बदल जाते हैं। तो याद रखिएगा, इनके क्लासिफिकेशन को भी याद रखिएगा। हो सकता है यहाँ से भी कभी आपको क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाए, पर नॉर्मली आपको बिहू तो याद रखना ही पड़ेगा। तो भोगाली बिहू असम राज्य का एक प्रमुख त्योहार है। आंसर डी। उगादी पर्व किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए, ये पर्व भी किसानों से संबंधित ही है, लेकिन ये कर्नाटक राज्य में मनाया जाने वाला एक मुख्य त्योहार है। जब कर्नाटक के किसानों की फसल अच्छी होती है, बहुत ही अच्छी पैदावार होती है, तो उसकी खुशी में कर्नाटक के किसान इस त्योहार को मनाते हैं। हिंदू कैलेंडर के अनुसार चैत्र मास, मतलब मार्च का आखिरी समय और अप्रैल माह आप पूरा इंक्लूड कर सकते हो। चैत्र माह में इस त्योहार को मनाया जाता है और इसी समय नव वर्ष के रूप में भी इस त्योहार को मनाया जाता है। ये जो दिन है फ्रेंड्स, इस दिन किसान ब्रह्मा जी की पूजा करते हैं, क्योंकि ब्रह्मा जी को ही सृष्टि का रचयिता माना गया है। तो किसान ये मानते हैं कि उनको जो फसल मिली है, जो भी उपज मिली है, वो भी ब्रह्मा जी की ही then है। तो उगादी पर्व पर पूजे जाने वाले देवता कौन है, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो वो ब्रह्मा जी है। किस राज्य में मनाया जाता है? कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है, कर्नाटक।
इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लोसांग उत्सव मनाया जाता है। तो देखिए, नाम से आपको थोड़ा बहुत फील आ रहा होगा कि यह पूर्वोत्तर के किसी राज्य में मनाया जाता होगा। तो लोसांग त्योहार जो कि देखिए एक तिब्बती बौद्ध धर्म का त्योहार है, नॉर्मली इसे पूर्वोत्तर राज्य में सिक्किम में मनाया जाता है। सिक्किम की भूटिया जनजाति इस त्योहार को पारंपरिक रूप से मनाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं यह बौद्ध धर्म से ही इंस्पायर्ड है। लोसांग उत्सव को सिक्किम की भूटिया जनजाति के द्वारा नव वर्ष के रूप में या फिर फसल कटाई के रूप में मनाया जाता है। जब इस जनजाति के द्वारा फसल काटी जाती है तो उसकी खुशी मनाने के रूप में लोसांग उत्सव को सिक्किम राज्य में मनाया जाता है और यह त्यौहार नॉर्मली चार दिन तक चलता है। तो देखिए, पूर्वोत्तर का अगर कोई भी ऐसा राज्य दिया जाता जहां पर कहीं ना कहीं बौद्ध धर्म या तिब्बत से जुड़ा हुआ क्षेत्र है, तो वहां पर लोसांग उत्सव हमें देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन में पूर्वोत्तर का एक राज्य दिया गया है सिक्किम। तो लोसांग त्योहार सिक्किम की भूटिया जनजाति के द्वारा स्पेशली मनाया जाने वाला त्योहार है। आंसर सी। आगे देखिए, पुष्कर मेला कहाँ लगता है? आप सभी को इसका आंसर पता होगा, लेकिन एग्जाम में ये क्वेश्चन हमें काफी देखने को मिला है। पुष्कर मेला अजमेर में लगता है, जो कि राजस्थान में स्थित है। इस मेले को ऊंटों के मेले के नाम से भी जाना जाता है। राजस्थान के अजमेर जिले में आयोजित पुष्कर मेला कार्तिक मास में लगता है, मतलब अक्टूबर नवंबर माह में इस मेले का आयोजन अजमेर में कराया जाता है। कार्तिक पूर्णिमा पर लगता है और नॉर्मली क्योंकि ऊंटों से संबंधित है इसीलिए इसे पशुओं का मेला भी कहा जाता है। कहीं-कहीं हमें ऊंटों के मेले के नाम से भी इसका नाम देखने को मिलता है। पुष्कर मेला भारत के राजस्थान राज्य के अजमेर में आयोजित किया जाता है। Answer B is correct answer. Okay, I hope यहाँ तक के क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। जल्लीकट्टू नामक त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि यह त्योहार काफी सुर्खियों में रहा है फ्रेंड्स पिछले कुछ सालों से। सुप्रीम कोर्ट ने भी 2014 में इसे बैन करने के लिए अपना वर्डिक्ट दिया था। अब ये त्योहार है क्या, क्यों मनाया जाता है और सुप्रीम कोर्ट ने क्यों बैन किया था, इस पर जान लेते हैं। तो देखिए, जल्लीकट्टू तमिलनाडु का एक पारंपरिक त्योहार है जो कि तमिलनाडु की संस्कृति से जुड़ा हुआ है। इसमें एक्चुअल में होता क्या है कि बैलों को नियंत्रित करने के लिए उन्हें भीड़ में छोड़ा जाता है और बाद में उसे वश में किया जाता है। तो देखिए, ये बैलों की दौड़ की तरह है जिसे भीड़ में छोड़ दिया जाता है। नॉर्मली काफ़ी लोग इसमें घायल भी हो जाते हैं, कुछ लोग मर भी जाते हैं। तो इसलिए 2014 में जल्लीकट्टू पर सुप्रीम कोर्ट ने बैन लगा दिया था। हालांकि क्योंकि एक धर्म से जुड़ा हुआ मामला है, परंपरा से जुड़ा हुआ मामला है, तो अभी तक ये काफ़ी विवादों में है और समय-समय पर तमिलनाडु के अलग-अलग क्षेत्रों में इनका आयोजन किया जाता है। तमिलनाडु के ग्रामीण इलाकों का ये एक परंपरागत खेल है। नॉर्मली इसे पोंगल त्योहार पर आयोजित किया जाता है।
तो जल्लीकट्टू तमिलनाडु राज्य का एक महत्वपूर्ण पारंपरिक त्योहार है। Answer D. इसके बाद देखिए, कंचौथ त्योहार कहाँ मनाया गया? तो देखिए, वैसे तो ये जो त्योहार आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये करवा चौथ का ही दूसरा नाम है, लेकिन कंचौथ के नाम से इसे जम्मू कश्मीर राज्य में मनाया जाता है। अब करवा चौथ के बारे में आप सभी जानते हैं कि ये महिलाएं इस त्योहार पर व्रत करती है अपनी पति की लंबी आयु के लिए, अखंड सौभाग्य के लिए। और नॉर्मली कार्तिक मास की चौथ का जो दिन होता है, चौथा जो दिन होता है, उस दिन चंद्रमा की यहाँ पर पूजा की जाती है। अब जो जम्मू कश्मीर है वहाँ के मुख्य नागा अनुयायियों के द्वारा कंचौथ के नाम से इस त्योहार को मनाया जाता है। तो अगर कंचौथ त्योहार पूछा जाए तो जम्मू कश्मीर का है। करवा चौथ के बारे में आप सभी जानते हैं कि ये पूरे भारत में मनाया जाता है। चिनाब घाटी के क्षेत्र में इस त्योहार को काफी उल्लास और उत्साह के साथ मनाया जाता है। तो कंचौथ त्योहार जो कि करवा चौथ का ही एक रूप है, जम्मू कश्मीर राज्य में मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। लोकरंग त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? इस त्योहार को फ्रेंड्स लोकरंग महोत्सव के नाम से भी पुकारा जाता है। तो कोई भी नाम आ जाए आप कंफ्यूज मत होइएगा। लोकरंग त्योहार मुख्य रूप से मध्य प्रदेश में मनाया जाने वाला एक विशेष उत्सव है। रंगमंच कार्यक्रम भी आप इसे मान सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मंच के ऊपर लोक नृत्य की प्रस्तुति दी जाती है, संगीत और जनजाति नृत्य की प्रस्तुति दी जाती है। इस तरह लोक रंग महोत्सव मनाया जाता है। अगर हम मध्य प्रदेश के अन्य त्योहार और महोत्सव की बात करें तो खजुराहो महोत्सव मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में आयोजित किया जाता है। खजुराहो काफी फेमस एक पर्यटन स्थल भी है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। भगोरिया उत्सव मध्य प्रदेश की भील आदिवासियों के द्वारा मनाया जाता है। पचमढ़ी उत्सव पचमढ़ी एमपी के होशंगाबाद में है। और मडई महोत्सव जो कि मध्य प्रदेश में गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। तो ये अन्य ऐसे महोत्सव या त्योहार है जो कि एमपी में मनाए जाते हैं। हमारा क्वेश्चन लोक रंग त्योहार से है, तो ये कहाँ मनाया जाता है? मध्य प्रदेश राज्य में। इसके बाद देखिए, हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? हॉर्नबिल उत्सव नागालैंड का सबसे बड़ा वार्षिक महोत्सव है। हर साल ये त्योहार दिसंबर महीने के पहले सप्ताह में नागालैंड में मनाया जाता है और मुख्य रूप से नागालैंड की नागा जनजाति से जुड़ा हुआ त्योहार है। नागा जनजाति का एक सांस्कृतिक त्योहार है जिसे नागालैंड में हॉर्नबिल महोत्सव के नाम से जाना जाता है। हर साल इस त्योहार का आयोजन नागालैंड में नागालैंड के राज्य पर्यटन और कला एवं संस्कृति विभाग के द्वारा आयोजित किया जाता है। इसे भी याद रखिएगा, कभी-कभी पूछा जा सकता है। तो हॉर्नबिल उत्सव या हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? नागालैंड राज्य में। Answer D.
इसके बाद देखिए एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, कचाई लेमन फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है या हाल ही में आयोजित हुआ है? तो देखिए लेमन से संबंधित है, नाम से आपको ये तो समझ में आ जाएगा। तो कचाई लेमन फेस्टिवल जो कि हाल ही में जनवरी 2022 में मणिपुर राज्य में आयोजित किया गया है और मणिपुर में इस फेस्टिवल का ये अठारहवां संस्करण था। देखिए मणिपुर का एक नींबू है जिसे कचाई के नाम से जाना जाता है या इसे कचाई नींबू भी कहा जाता है। इसी के नाम पर कचाई लेमन फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। कचाई नींबू पर मणिपुर राज्य को भौगोलिक संकेतक मतलब जीआई टैग मिला हुआ है। इस नींबू की विशेषता देखिए ये है कि इसमें काफी मात्रा में रस पाया जाता है। तो यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन कवर हो जाते हैं कि कचाई नींबू पर जीआई टैग किस राज्य को है, तो ये मणिपुर राज्य को है, और कचाई लेमन फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, तो ये भी मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। मणिपुर कचाई लेमन फेस्टिवल हर साल मणिपुर में मनाया जाता है। इसके बाद देखिए 2022 में किस राज्य में करगा मंदिर उत्सव का आयोजन किया गया है? करंट का क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। करगा मंदिर उत्सव जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण त्योहार है फ्रेंड्स, ये दक्षिणी कर्नाटक में मनाया जाता है। दक्षिणी कर्नाटक में निवास करने वाले वाहनी कुला क्षत्रिय थिगला एक समुदाय है। थोड़ा सा टफ नाम है पर आपको याद करना पड़ेगा। वाहनी कुला क्षत्रिय थिगला ये एक समुदाय का नाम है। इनके द्वारा कर्नाटक के एक मंदिर में जिसे करगा मंदिर कहा जाता है, करगा मंदिर उत्सव मनाया जाता है। इसमें देखिए मुख्य रूप से पांडवों की पत्नी द्रौपदी को देवी के रूप में पूजा जाता है। तो पांडवों की पत्नी द्रौपदी को देवी के रूप में पूजने से संबंधित करगा मंदिर उत्सव किस राज्य का है? कर्नाटक राज्य का है। कर्नाटक के थिगला समुदाय के द्वारा इसे मनाया जाता है। चर्चा में रहा बेखो उत्सव मुख्यतः किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? बेखो उत्सव भारत के असम राज्य में मनाया जाता है। असम की एक जनजाति है फ्रेंड्स जिसे राभा जनजाति के नाम से जाना जाता है। यह त्योहार इसी जनजाति में सबसे लोकप्रिय एक त्योहार है। असम राज्य की राभा जनजाति एक तिब्बती बर्मन समुदाय की जनजाति है जो कि असम में गारो पहाड़ियां और पश्चिम बंगाल के डुअर क्षेत्र में निवास करती है। अब वैसे तो जहां जहां इस जनजाति का निवास है वहां वहां पर इस त्योहार को मनाया जाता है, लेकिन यहाँ पर हमें ऑप्शन असम राज्य का दिया गया है तो आंसर ए यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि राभा जनजाति का मुख्य निवास स्थान असम राज्य में ही देखने को मिलता है। बेखो उत्सव असम राज्य की राभा जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। नॉर्मली ये जो त्योहार है यहाँ की जनजाति के द्वारा फसल कटाई या अच्छी फसल या अच्छे स्वास्थ्य की कामना के लिए मनाया जाता है। इस जनजाति के द्वारा बेखो उत्सव में बुरी आत्माओं को भगाने के लिए, अच्छी बारिश हो इसके लिए भी अनुष्ठान किए जाते हैं। बेखो उत्सव असम की राभा जनजाति का एक त्योहार है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। किस राज्य में आदिवासी समाज का सबसे बड़ा प्रकृति पर्व सरहुल मनाया जाता है?
आपने इस त्योहार के बारे में काफ़ी बार सुना होगा, काफ़ी बार आपने एग्जाम में देखा भी होगा अगर आपने कभी पेपर लगाए होंगे तो। सरहुल मुख्य रूप से झारखंड राज्य में मनाया जाने वाला त्योहार है। वैसे तो यह मध्य भारत के एक से अधिक राज्यों में मनाया जाता है, जैसे झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और मध्य भारत के कुछ अन्य आदिवासी क्षेत्रों में भी सरहुल त्योहार मनाया जाता है। लेकिन फिर भी मुख्य रूप से इसकी जो पृष्ठभूमि है वो झारखंड राज्य ही है। सरहुल त्योहार पेड़ और प्रकृति की पूजा से संबंधित है और झारखंड के आदिवासियों के द्वारा मनाया जाता है। झारखंड राज्य की सरकार ने इस दिन देखिए राजकीय अवकाश भी घोषित कर रखा है। तो इसी से समझ में आ जाता है कि ये त्योहार झारखंड में कितना महत्वपूर्ण है। सरहुल त्योहार पर झारखंड की जनजाति मिलकर सरहुल नृत्य करती है, जो कि यहाँ के आदिवासियों का एक महत्वपूर्ण लोक नृत्य है। और कुछ लोकलाइट या फिर कुछ स्थानीय जो आदिवासी है इस त्योहार को हादी बोंगा के नाम से भी पुकारते हैं, लेकिन नॉर्मली राज्य में या पूरे राज्य में इसे सरहुल के नाम से ही जाना जाता है। किस राज्य का है? झारखंड राज्य का। इसके बाद क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में खारची महोत्सव मनाया गया? तो हाल ही में देखिए खारची महोत्सव का जो आयोजन है त्रिपुरा राज्य में किया गया था। त्रिपुरा के आदिवासियों का एक महत्वपूर्ण त्योहार है जो कि एक प्रकृति पूजक त्योहार है। प्रकृति की पूजा की जाती है और प्रकृति से जो जो आदिवासियों को मिला है वो उसका आभार व्यक्त करते हैं नेचर के प्रति। खारची महोत्सव त्रिपुरा की जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में दही हांडी को खेल का दर्जा प्रदान किया गया है? दही हांडी के बारे में आपने काफी बार सुना होगा। गली गली में ये खेल होता है नॉर्मली जन्माष्टमी के अवसर पर। एक हांडी लेते हैं, उसमें दही डालकर उसे एक इमारत पर बांध दिया जाता है और जो कंटेस्टेंट होते हैं वो पिरामिड बनाकर, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, ऊपर चढ़ते हैं और उस हांडी को फोड़ते हैं। अब ये जो प्रथा है फ्रेंड्स, नॉर्मली महाराष्ट्र राज्य में काफ़ी पॉपुलर है, इसीलिए महाराष्ट्र सरकार के द्वारा दही हांडी को राजकीय खेल का दर्जा दिया गया है। और इसमें जो कंटेस्टेंट है, जो पार्टिसिपेट करेंगे, उन्हें गोविंदा के नाम से अब पुकारा जाएगा। गवर्नमेंट ने काफ़ी रियायतें इन गोविंदाओं को दी है, या फिर इस खेल में पार्टिसिपेट करने वाले जो कंटेस्टेंट है उन्हें काफ़ी रियायतें दी हैं सरकारी नौकरियों में भी। जैसे देखिए, सरकारी नौकरियों में इन गोविंदाओं को पाँच प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा। और इसके अलावा अगर इस खेल को खेलते खेलते किसी की मृत्यु हो जाती है तो राज्य सरकार के द्वारा उन्हें दस लाख रुपए तक की सहायता राशि भी दी जाएगी। घायल होने पे सात लाख रुपए की सहायता राशि दी जा सकती है। तो दही हांडी महाराष्ट्र राज्य का अब राजकीय खेल बन चुका है। आंसर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ओके, इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं।
नेक्स्ट देखिए, निम्न में से किस राज्य में नुआखाई जुहार उत्सव मनाया जाएगा? तो देखिए, नुआखाई जुहार भारत के ओडिशा राज्य में मनाया जाता है। ओडिशा के पश्चिमी भागों में यह गणेश चतुर्थी के अगले दिन मनाया जाता है। यह एक कृषि पर्व है जिसमें धान की फसल आने पर या धान की फसल अच्छी होने के जश्न में इस त्योहार को मनाया जाता है। ऐसा नहीं है कि ये केवल ओडिशा में मनाया जाता है, दक्षिणी छत्तीसगढ़ या झारखंड के कुछ क्षेत्रों में भी अलग-अलग आदिवासी क्षेत्रों में ये पर्व मनाया जाता है, लेकिन इसके जो रूट्स हैं वो भारत के ओडिशा राज्य से स्टार्ट होते हैं। तो नुआखाई जुहार ओडिशा राज्य का एक पर्व है। किस राज्य में बथुकम्मा उत्सव मनाया जाता है? तो बथुकम्मा उत्सव भारत के तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है। ये एक तेलुगु वर्ड है फ्रेंड्स, जिसका अर्थ होता है देवी माँ जिंदा है। तो सीधी सी बात है, इस उत्सव को मनाए जाने का उद्देश्य देवी की आराधना करना है। जैसे नॉर्मली नवरात्रि में देवी की आराधना की जाती है, तेलंगाना में बथुकम्मा उत्सव पर देवी की आराधना की जाती है। माता को खुश करने के लिए यह त्योहार तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है और देवी की आराधना के रूप में यह स्त्री सम्मान के रूप में भी देखा जाने वाला पर्व है। तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा इस उत्सव को राजकीय त्योहार का दर्जा दिया गया है। बथुकम्मा उत्सव भारत के तेलंगाना राज्य में मनाया जाने वाला उत्सव है। क्लियर? आगे आ जाते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, चर्चा में रहा शुमंग लीला किस राज्य में आयोजित एक पारंपरिक त्योहार है? त्योहार कह लें या इसे महोत्सव कह लें, भारत के मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। मणिपुर का एक पारंपरिक त्योहार है। हाल ही में 2022 में इसके 50वें संस्करण का जो आयोजन है फ्रेंड्स, वो मणिपुर के इम्फाल में किया गया है। नॉर्मली यहाँ पर देखिए रंगमंच की प्रस्तुति दी जाती है, जिसमें सभी महिला कलाकारों के जो पात्र हैं या महिला कलाकारों की जो भूमिकाएं हैं वो पुरुषों के द्वारा निभाई जाती है। तो ये रंगमंच कार्यक्रम या महोत्सव भारत के मणिपुर राज्य में मनाया जाता है, जिसे शुमंग लीला के नाम से जाना जाता है। ओके, इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं फ्रेंड्स। सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, लोसर त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? इसे आपको याद रखना चाहिए क्योंकि ऐसे त्योहार या ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में हमने काफी देखे हैं। तो लोसर त्योहार की अगर हम बात करें तो भारत के लद्दाख राज्य में मनाए जाने वाला एक प्रमुख त्योहार है, जो कि दिसंबर माह में मनाया जाता है। दिसंबर माह के अंत में नए साल के जश्न के रूप में या फिर नए साल का वेलकम करने के लिए, ताकि नया साल जीवन में नई नई खुशियां लेकर आए, इस उद्देश्य से लद्दाख के बौद्ध अनुयायियों के द्वारा लोसर त्योहार लद्दाख में मनाया जाता है। लद्दाख के अलावा तिब्बत में रहने वाले जो बौद्ध अनुयायी है या बौद्ध धर्म को मानने वाले जो लोग हैं, उनमें भी ये त्योहार काफी प्रचलित है।
भारत की बात की गई है तो लद्दाख में जो बौद्ध अनुयायी है उनके द्वारा लोसर त्योहार मनाया जाता है। तो आंसर डी लद्दाख हो जाएगा। लोसर त्योहार लद्दाख में बौद्ध अनुयायियों के द्वारा मनाया जाता है। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने भारत के जितने भी इंपॉर्टेंट त्योहार और पर्व हैं जो कि हमसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन्हें बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है। आई होप आपने एक एक फैक्ट समझा है और सभी चीज़ों को आपने नोट कर लिया होगा, क्योंकि यहाँ से एक एक पॉइंट और एक एक फैक्ट जो कि मैंने आपको बताए हैं सबसे क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।